तो गुरु लोग, आज की वीडियो में मैं एक डिस्टर्बिंग मूवी Breeder को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। मूवी इतनी ज़्यादा डिस्टर्बिंग है कि इसे 25 देशों ने बैन कर दिया था। तो चलिए मूवी की कहानी पर आते हैं। तो मूवी के शुरू होते ही हमें एक कपल को दिखाया जाता है, जिसमें से लड़की का नाम मिया होता है। उसका पति थॉमस सो रहा होता है। तो थॉमस के कंप्यूटर पर कोई मेल आती है। जब मिया उस नोटिफिकेशन को खोलकर देखती है तो उसके अंदर किसी डॉक्टर की तरफ से एक मैसेज होता है, जिसमें कि एक पिक्चर होता है। उस पिक्चर में किसी की बॉडी के ऊपर 14 के लिखा होता है। वो उस डॉक्टर ने थॉमस को इसलिए भेजी थी क्योंकि मिया के पति थॉमस उसके अंडर काम किया करता था। उसके बाद थॉमस की आंख खुलती है, फिर वो डॉक्टर से बात करने लगता है। उसे किसी फैक्ट्री के बारे में पूछ रहा होता है तो वो डॉक्टर कहती है, फैक्ट्री के बारे में बातें मत करो, और इस बात को यहीं खत्म कर देती है। थॉमस उससे कहता है कि आप मेरे घर आ जाओ, यहाँ मिल के बैठ के बातें करते हैं। उसी दौरान मिया भी वापस आ रही होती है, जो कि जॉगिंग पर गई हुई थी। तो रास्ते में उसे एक लड़की दिखाई देती है जो कि रशियन थी और उसकी गोद में एक बच्चा भी था। मिया उस लड़की से बातें करने लगती है। तभी वहाँ पर वो डॉक्टर भी पहुँच जाती है, जिसे मिया के हस्बैंड थॉमस ने बुलाया था। तो वो डॉक्टर रशियन से कहती है कि वाह, तुम्हारे बाल कितने प्यारे हैं, और वो उसके सर पर हाथ फेरने लगती है और उसका बाल तोड़कर अपनी पॉकेट में रख लेती है। अब डॉक्टर उनके घर के अंदर आ जाती है और फिर से बातें करने लगती है। वो बताती है कि मैंने एक नया इलाज निकाला है, मैं बूढ़े लोगों को यंग बना सकती हूँ। वो थॉमस को कुछ पिक्चर्स दिखाती है और कहती है कि क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये लोग अपनी उम्र से कुछ साल जवान लग रहे हैं, तो क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम पर भी एक्सपेरिमेंट करूँ? थॉमस उससे कहता है कि देख लेना कहीं कुछ गलत ना हो जाए। फिर रात को हम मिया को देखते हैं जो कि मस्त तैयार हुई होती है। फिर वो थॉमस से बातें करने लगती है, लेकिन थॉमस उसकी बातों को नहीं सुन रहा होता है। उसको मिया से कोई भी अट्रैक्शन नहीं हो रहा था और मिया ये देख काफी दुखी हो जाती है। उसके बाद सीन चेंज होता है और हम मिया के पड़ोसी औरत को देखते हैं। उसे कोई ठोक करके वहां से चला जाता है और बेचारी वहीं पर बेहोश हो जाती है। जब उसे होश आता है तब वो देखती है कि उसके पास दो आदमी हैं जिन्होंने उसे किडनैप कर लिया है और वो लोहे को गर्म करके उसकी बॉडी पर लगाते हैं और कोई निशान बनाते हैं। लेकिन वो रशियन लड़की जैसे तैसे करके अपनी जान बचाते हुए वहां से बाहर आ जाती है और वहां से भागने लगती है। असल में इस रशियन लड़की को वो लेडी डॉक्टर ने ही किडनैप करवाया था। डॉक्टर उसके ऊपर कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहती थी, उस चीज के ऊपर जो उसने बना रखी थी, यानी कि वो बूढ़ों को दोबारा से जवान कर सकती थी। तो इसका एक्सपेरिमेंट वो इसी रशियन लड़की पर करना चाहती थी। अब पता चलता है कि उसने इसके बाल क्यों लिए थे, ताकि उस पर कुछ टेस्ट कर सके। लेकिन अब उसका प्लान यहाँ पर फेल हो गया था जब ये रशियन लड़की वहाँ से भाग आई थी। अब वो भागते भागते मिया के घर पर आती है और दरवाजा खटखटाने लगती है। मिया फौरन से बाहर आ जाती है और उससे कहती है कि तुम्हें क्या हुआ, उसकी खराब हालत देखकर वो उसे हॉस्पिटल ले जाने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन तभी वहाँ पर थॉमस आ जाता है और कहता है कि मैं इसे हॉस्पिटल लेकर जाता हूँ। थॉमस इस तरह से कह के रशियन लड़की को अपने साथ ले जाता है, ये कहते हुए कि मैं इसे हॉस्पिटल लेके जा रहा हूँ। मिया को भी थॉमस पे भरोसा था तो वो उन दोनों को भेज देती है, लेकिन उसको क्या पता था कि थॉमस भी उसी डॉक्टर के साथ मिला हुआ है। और थॉमस उस लड़की को अपनी गाड़ी में बिठा लेता है और ड्राइव करने लगता है। काफी देर हो जाता है लेकिन हॉस्पिटल नहीं पहुंचता है। तो अभी अचानक से वही फैक्ट्री आती है जिसके बारे में मिया का हस्बैंड बोल रहा था। वो अपनी गाड़ी फैक्ट्री के बाहर रोकता है और तभी वहां पर वो किडनैपर्स आ जाते हैं जो कि कुछ लड़कियों को किडनैप करके ले जा रहे थे। फिर थॉमस उस डॉक्टर से मिलता है और कहता है कि आखिर कब तक तुम लड़कियों को किडनैप करती रहोगी सिर्फ अपने एक्सपेरिमेंट के लिए? तुम तो इसमें कोई पैसे भी इन्वेस्ट नहीं करती हो, क्योंकि जो भी एक्सपेरिमेंट वो डॉक्टर करती थी उसके पैसे थॉमस ही देता था और हो सकता है कि मतलब के लिए उस डॉक्टर ने उसको अपने साथ रखा हो। तो वो कहने लगती है कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम है, मैं किसी पर एक्सपेरिमेंट करूं तो? वो रशियन लड़की आखिर तुम्हारी लगती क्या है जो तुम्हें तकलीफ हो रही है? वहीं दूसरी तरफ मिया को भी शक हो रहा था कि इतना लेट हो गया है, ना वो लोग अभी तक घर आए हैं, ना ही मुझे इन्फॉर्म किया है। अब वो उस रूम में जाती है जहाँ पर थॉमस के कंप्यूटर्स पड़े हुए थे। वो उसके लोकेशन को ट्रेस करती है, लेकिन जहाँ उसका लोकेशन नजर आता है उसके आसपास तो कोई हॉस्पिटल भी नहीं होता है। तो अभी थॉमस का एक झूठा मैसेज आता है कि मैं उस लड़की को हॉस्पिटल छोड़कर आगे आ गया हूँ, लेकिन मिया को उसकी बातों पर यकीन नहीं आ रहा होता है। तो वो सोचती है कि मैं ट्रेस करूंगी और उसके पीछे जाऊंगी। फाइनली लोकेशन ट्रेस करते करते मिया भी उसी फैक्ट्री के पास पहुंच जाती है। अब वो डॉक्टर सीसीटीवी से सब कुछ देख रही होती है कि उसकी फैक्ट्री में मिया आई है, लेकिन वो कुछ भी नहीं करती है और मिया अंदर आ जाती है। लेकिन इसी बात का तो डॉक्टर को इंतजार था। वो अपने दो साथियों को बुलाती है। वो उनसे कहती है कि मिया को उस रूम में बंद कर दो। इस फैक्ट्री के सबसे बड़ी बात यह थी कि एक बार जो उसके रूम में कैद हो गया वो कभी अपनी मर्जी से बाहर नहीं जा सकता था। अब उन दोनों आदमियों में से एक आदमी उसको काफी टॉर्चर करने लगता है। वो उसके कपड़े चेंज करने के बाद उसकी बॉडी से ब्लड भी निकाल लेता है। फिर उसके साथ भी वैसा ही किया जाता है जो कि उस रशियन लड़की के साथ किया गया था, यानी उसकी बॉडी पर भी लोहे को गर्म करके निशान लगाया जाता है और एक स्टाम्प जैसा कुछ बन जाता है। वो चिल्लाने लगती है तो चश्मे वाला आदमी कहता है कि तुम्हें दर्द हो रहा है और फिर वो उसके जख्म पर मूत देता है और फिर वहां से चला जाता है। मिया काफी चिल्ला रही होती है और जब थॉमस को पता चलता है कि उसकी वाइफ यहाँ पर है तो फिर वो उसको ढूंढने लगता है। वो पूरी फैक्ट्री में छानबीन करने लगता है। वो उसे ढूंढते ढूंढते एक रूम में पहुंच जाता है जहाँ पर उसे वही चश्मिश मिलता है। उससे थॉमस कहता है कि मुझे मेरी बीवी से मिलना है, वो कहाँ पर है। अब वो आदमी डॉक्टर को कॉल करता है तो डॉक्टर कहती है कि अच्छा ठीक है, मिलने दो इसे। और अब वो मिया के पास जाता है और उससे बातें करने लगता है। मिया कहती है कि तुमने मुझे ये सब कुछ क्यों नहीं बताया, तुम इस जालिम डॉक्टर के साथ काम क्यों कर रहे हो। तो फिर थॉमस मिया से कहता है कि मैं जानता हूँ कि ये काम बुरा है जो कि वो डॉक्टर कर रही है, लेकिन मैं अपनी मर्जी से उसके साथ नहीं हूँ, उसने मुझे ऐसा करने पर फोर्स किया है। कुछ समय पहले उसने मुझे एक लड़की से मिलवाया था मेरी उस लड़की से दोस्ती हो गई थी, लेकिन एक दिन वो लड़की मारी गई, उसकी डेड बॉडी मेरे साथ ही थी और सबका शक मुझ पर ही जाता, लेकिन इस डॉक्टर ने आकर मुझे बचाया और इस मर्डर केस को हमेशा के लिए क्लोज कर दिया, वरना नाम मुझ पर ही आता। और इसीलिए वो मुझसे कहती रहती है कि मेरा तुम पर एहसान है, इसीलिए तुम्हें मेरे लिए काम करना ही होगा। उसने मुझे काफी ब्लैकमेल किया, इसीलिए मैं उसके साथ पार्टनरशिप में आ गया। अब मियाँ रोने लगती है कि अब मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूंगी, तो वो मियाँ को गले लगा लेता है और कहता है कि तुम परेशान मत हो, तुम मेरी वाइफ हो और मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ और मैं तुम्हें निकाल कर ही रहूंगा, बस मुझे कुछ वक्त दो, लेकिन तुम खुद यहाँ से बाहर जाने की कोशिश मत करना, वरना यहाँ के आदमी तुम्हें मार डालेंगे, बस तुम मुझ पर भरोसा रखना। मियाँ काफी दुखी हो जाती है और इस तरह रात भी हो जाती है। तभी मियाँ को लगता है कि जैसे उसके रूम के बाहर कोई है, उसे आवाजें आने लगती है और जब वो अपने रूम से बाहर देखती है तो वो रशियन लड़की होती है जो कि मियाँ से मिलने आई होती है। वो मियाँ से मदद मांग रही थी, पर मियाँ अब क्या मदद कर सकती है। उसके सामने ही डॉक्टर के आदमी उस लड़की को मार डालते हैं। फिर हम थॉमस को देखते हैं जो कि सीधा डॉक्टर के पास जाता है, उससे कहता है कि तुम्हारा एक्सपेरिमेंट कहाँ तक पहुँचा। तो डॉक्टर कहती है कि बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है और उसके बाद हम बूढ़ों को जवान कर सकेंगे, यानी कि एज को काफी साल पीछे ले जाएंगे। अब थॉमस डॉक्टर से पूछता है कि अगर तुम इतने ज्यादा एक्सपेरिमेंट कर चुकी हो और लोगों को ठीक भी कर चुकी हो, यानी उन्हें यंग कर चुकी हो, तो फिर तुम खुद को अभी तक यंग क्यों नहीं कर पाई हो, क्योंकि तुम्हारी एज भी तो ज्यादा हो रही है। यह बात उस डॉक्टर को अच्छा नहीं लगता है और वह कहती है कि हाँ मैं भी होना चाहती हूँ जवान, लेकिन अभी तक मुझे अपने जैसा सेल्स नहीं मिला। जिन जिन लोगों का सेल्स मैच होता गया किसी दूसरे के साथ, मैं उन्हें ठीक करती गई, यानी कि जवान बनाती गई। यही वजह थी कि डॉक्टर रशियन लड़की की बाल को ली थी ताकि वो पता लगा सके कि इसका सेल मेरे साथ मैच होगा या नहीं। थॉमस उससे पूछता है कि अच्छा अगर सेल्स कभी मैच ना हुआ तो तुम क्या करोगी? तो डॉक्टर बड़ी आसानी से जवाब देती है तो और क्या, मैं और लड़कियों को किडनैप करके उन्हें मारती जाऊंगी। अब थॉमस को यह बात बहुत ज्यादा बुरी लगती है। खैर वो अपनी वाइफ को बचाना चाहता था, इसीलिए वो डॉक्टर को अपनी बातों में लगाने लगता है। वो उससे कहने लगता है कि मेरी बीवी बहुत बुरी है, मेरा भी बहुत सिर खाती थी, उसे पता चल गया था कि तुम्हारी फैक्ट्री कहाँ है और तुम्हारा काम क्या है, तो क्यों ना उसे मार दिया जाए, मैं खुद भी उससे काफी तंग हूँ। डॉक्टर को लगता है कि थॉमस उसके साथ लॉयल है तो उस पर भरोसा कर लेती है और उससे कहती है कि ठीक है तुम मियाँ को मार डालो। अब थॉमस अपनी वाइफ के पास जाता है और उसे फ्री करवा देता है। फिर वो दोनों लिफ्ट की तरफ भागने लगते हैं। अब तक तो थॉमस को भी एहसास हो चुका था कि वो डॉक्टर कितने बुरे काम कर रही है, लेकिन जैसे ही वे लोग लैब से बाहर निकल रहे होते हैं तो डॉक्टर के लोग उन दोनों को देख लेते हैं। मियाँ तो वहां से भाग जाती है और एक गाड़ी में बैठ जाती है, लेकिन थॉमस को वे लोग पकड़ लेते हैं। उतनी ही देर में हम देखते हैं कि डॉक्टर को एक बात पता चलती है कि उसके साथी ने लास्ट नाइट जो मियाँ का ब्लड सैंपल लिया था उसके सेल्स डॉक्टर के साथ बिल्कुल मैच कर गया था। वो सबको ऑर्डर्स देती है कि मियाँ को वापस लेकर आओ, लेकिन उसे पता चलता है कि मियाँ तो भाग गई है। तो वो कहती है कि मियाँ किसी भी हालत में मुझे चाहिए, वरना मैं तुम सबको मार डालूंगी। अब वो सब मियाँ को ढूंढने लगते हैं।
लेकिन वो तो छुप गई होती है और जल्दी वहाँ से भागने का प्लान कर रही थी। फिर डॉक्टर के आदमी मियाँ को ढूंढ लेते हैं। डॉक्टर उसके साथ बहुत ज़्यादा बुरा सलूक करती है, उसे बहुत बुरी तरह से ट्रीट करती है। वो उसके प्राइवेट पार्ट में कुछ डाल देती है और फिर उसे बेसमेंट में ले जाया जाता है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा लड़कियाँ होती हैं। उन सबकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब डॉक्टर उसकी बॉडी से कुछ न्यू सेल्स लेती है, जिसे कि वो बूढ़े लोगों की बॉडी में इंजेक्ट करके उन्हें जवान बनाना चाहती थी। वहाँ पर मियाँ की नज़र एक केबिन में जाती है, जहाँ पर एक लड़की होती है। उसका सेल नंबर था फोर्टीन के। ये वही लड़की थी जिसके बारे में थॉमस ने उसे बताया था कि वो मर गई थी और उसी लड़की के बारे में बोल बोल के डॉक्टर थॉमस को ब्लैकमेल किया करती थी। यह लड़की असल में ज़िंदा थी। वो लड़की अब मियाँ को बताती है कि डॉक्टर ने मुझे काम करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा दिए थे कि मैं एक्टिंग करूँ कि जैसे मैं मर गई हूँ, पर मैं नहीं जानती थी कि इन सब के पीछे उनका क्या इंटेंशन था। और बाद में उसने मुझे भी कैद कर लिया। अब वहाँ पर एक और लड़की होती है जिसके कान में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होता है और वो बेचारी दर्द से चिल्ला रही होती है। तो अभी वहाँ पर डॉक्टर का एक आदमी आता है, वो बुरे तरीके से उसके कान को उखाड़ देता है। फिर वो और ज़्यादा चिल्लाने लगती है क्योंकि उसे बहुत दर्द हो रहा होता है और उसका खून भी आने लगता है। तो वो आदमी उस लड़की को मारता है और उसके होंठ में स्टेपलर मार देता है। ये सीन देखने में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। अब ये सब देखकर वो लड़की भी चिल्लाने लगती है जिसे डॉक्टर ने मरा बताया था और इसी के बेस पे वो थॉमस को ब्लैकमेल किया करती थी। तो डॉक्टर का वही आदमी जाता है और उसे मारने लगता है, लेकिन तभी वो और चिल्लाने लगती है और डॉक्टर वहाँ आ जाती है। अब यहाँ हम देखते हैं कि उसका एक बच्चा होता है और डॉक्टर उसे लेकर वहाँ से चली जाती है। रात को हम देखते हैं कि डॉक्टर का आदमी जब जेल में खाना देने के लिए आता है तो मियाँ एक काम करती है, वो उस आदमी को तंग करने लगती है और जेल के ज़मीन पर मूत देती है, जिससे उस आदमी को काफ़ी गुस्सा आता है और वो जेल के अंदर मियाँ को मारने आता है। लेकिन तभी मियाँ उसे चाबी छीनकर दूसरी लड़कियों की तरफ़ फेंक देती है और धीरे धीरे सारी लड़कियाँ अपने लॉकर रूम से बाहर आ जाती हैं और उस आदमी को मारने लग जाती हैं। अब वो लड़की जिसका बच्चा था वो अपने बच्चे को ढूँढने के लिए चली जाती है और उसके साथ बाकी लड़कियाँ भी होती है। तभी उनके सामने एक कंटेनर दिखाई देता है। कंटेनर से बहुत ज़्यादा दुर्गंध आ रही थी और जब वो उसे खोल कर देखते हैं तो उसमें छोटे छोटे नवजात बच्चों के डेड बॉडीज होती है। ये देखकर वे लोग काफ़ी डर जाते हैं और वो लड़की भी, क्योंकि उसके बच्चे का भी यही हाल होने वाला था। अब उनके पीछे डॉक्टर का आदमी भी पड़ जाता है, लेकिन रास्ते में उसे थॉमस मिलता है और उन दोनों में काफ़ी फाइट होने लगता है। डॉक्टर का आदमी थॉमस को मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर मियाँ आ जाती है और वो उस आदमी को मारकर अपने हस्बैंड को बचा लेती है। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि डॉक्टर को भी उसके कुकर्मों की सजा मिलने वाला था, क्योंकि सारी लड़कियाँ फ्री हो चुकी थी। अब वो डॉक्टर को चारों तरफ़ से घेर लेती हैं और उसे पकड़ के उसे मारने की कोशिश करती हैं। डॉक्टर काफ़ी घबरा जाती है। उनमें से कुछ लड़कियाँ डॉक्टर के उस आदमी के पास जाती हैं जो कि उन्हें टॉर्चर किया करता था।
वो सब आयरन रोड से उसे इतना मारती हैं, इतना मारती हैं कि वो मर जाता है। फिर वो सारी लड़कियां डॉक्टर की तरफ बढ़ती हैं, लेकिन उस डॉक्टर में बहुत ज़्यादा ईगो था, वो कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी कि कोई उसे मारे, तो वो चाकू लेकर सबको डराने लगती है, पर बाद में वो खुद को ही चाकू से भोंक लेती है और मारी जाती है। लास्ट सीन में हम देखते हैं वहाँ एक एम्बुलेंस आती है और मिया और उसके हस्बैंड को वहाँ से रेस्क्यू कर लिया जाता है। बाकी सब लड़कियाँ भी वहाँ से बाहर आ जाती हैं। अब मिया और उसके हस्बैंड खुशी खुशी रहना शुरू कर देते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।